आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। आज मैं आपको CipherOS का रिव्यू दूंगा। इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद बेल बटन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन आइकॉन जरूर क्लिक करें। इस वीडियो पे मैं आई बटन भी दूंगा, उसे भी आप जाके जरूर चेक करें। आई बटन में बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको सभी डाउनलोड लिंक और सब इंपॉर्टेंट जो भी इस वीडियो से जुड़ा हुआ लिंक है सब आपको मिल जाएगा। प्लीज मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो करें, सबके लिंक मैं दे दिया हूँ। डाउनलोड रोम का लिंक है, जी कैम का लिंक है, मी पोर्ट ऐप का लिंक है और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक आपको मिलते हैं। और वीडियो को प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं शुरू से लेके आखिरी तक देखें, बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड के मुझे भी हेल्प करें। अब हम चलते हैं अपने वीडियोस पे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं CipherOS, इसका थोड़ा सा लेट अपडेट आया है बट काम का अपडेट है। बात करते हैं साइपर वर्जन 3.2 है, जिसका कोड नेम दिया गया है एक्सोडोस। स्टेटस ऑफिशियल है, मेंटेनर है Alone0316। डिवाइस हमारा Redmi Note 4 है, Android 12.1 है या फिर 12L बोलिए, और सिक्योरिटी पैच 5 अप्रैल 2022 का है। कर्नल 4.9 फ्यूजन का यूज किया गया है। सिलिनिक्स स्टेटस इन्फोर्सिंग है। यहाँ हमारा प्रोसेसर दिख रहा है, रैम दिख रहा है। इसके बाद बिल्ड डेट, बिल्ड डेट यहाँ पर सत्ताईस अप्रैल, सत्ताईस अप्रैल 2022 आपको दिख रहा है। अब मैं आपको इसके डिफॉल्ट वॉलपेपर पे ले चलता हूँ। ये हमारा इस रोम का डिफॉल्ट वॉलपेपर है। लेफ्ट साइड पे आपको गूगल पेज मिल जाएगा क्योंकि ये एक जी ऐप रोम है। राइट साइड पे जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आ जाएगा। स्वाइप डाउन करके मैं अगर दिखाऊं तो आपको बेसिक जो क्विक टाइल्स मिलता है वो मिलेगा ही जरूरत के लिए, और आप ऐड कर लीजिएगा एडिट पे जाके। बात करते हैं यहाँ पर आपको हार्डवेयर बटन लाइट वर्किंग नहीं है, ये वाला बग है, कोई बड़ी बात नहीं है, इस बग से हमारा कोई काम रुकने वाला चीज नहीं है। स्वाइप अप करके मैं दिखाऊं तो ये डिफॉल्ट ऐप है, जी ऐप वेरिएंट है। बात करते हैं प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगा, गूगल डायलर है। इसके बाद छोटा वाला गैलरी दिया गया है, बेसिक वाला, आप चाहें तो गूगल फोटोज भी यूज कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैं आपको MIUI 13 का पोर्ट गैलरी ऐप भी दे चुका हूं, वहां से उसे भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं कैमरे की, तो जी कैम 8.1 का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूं, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, अच्छे से काम कर रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के। अब बात करते हैं थोड़ी सी डिटेल्स पे, उसके लिए हम चलेंगे सबसे पहले फोन के सेटिंग्स पे। सेटिंग में नेटवर्क कनेक्टेड के अंदर कुछ नहीं है बताने लायक, ऐप में भी कुछ नहीं है। डायरेक्ट बैटरी पे ले चलते हैं तो बैटरी बैकअप एवरेज है।
दी बेस्ट नहीं, दी बेकार भी नहीं, एवरेज बैटरी बैकअप आपको मिलने वाला है। कोई बड़ी बात नहीं है, इंप्रूवमेंट लगे रहता है, आते रहेगा। डिस्प्ले पे आपको डार्क मोड, ऑटो ब्राइटनेस सब कुछ अच्छे से काम करता हुआ मिल रहा है। एक्स्ट्रा डिम का भी फीचर काम कर रहा है। साउंड की बात करें तो आपको क्लियर स्पीकर साउंड बस देखने को नहीं मिलेगा, बाकी सब चीज देखिए डायरेक्ट साउंड, ऑडियो एम्पलीफिकेशन मिल गया है, काम कर रहा है। स्टोरेज की बात करें तो सिस्टम ने 8.5 जीबी कंज्यूम किया है, ज्यादा है ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं हमेशा से बोल चुका हूं यहाँ पर अगर टोटल साइज दिखा रहा है, आप देखिए टोटल साइज दिखा रहा है तो रोम हमेशा बड़ा लगेगा आपको, यहाँ पर छोटा साइज दिखाएगा तो रोम का साइज भी छोटा लगेगा। आगे बढ़ते हैं, सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें पिक्सलिस वाला सिक्योरिटी सिस्टम दिया हुआ है। फोन का रोम नॉट इंक्रिप्टेड है तो फॉर्मेट डेटा आपको नहीं करना पड़ेगा, आपका कोई डेटा लॉस नहीं होगा। आगे चलते हैं, प्राइवेसी पासवर्ड में कुछ नहीं है, थोड़े बहुत कस्टमाइजेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। Traffic indicator, wallpaper, themes, notification, accessibility के अंदर आपको कैप्शन सेटिंग, फॉन्ट साइज वाला सेटिंग देखने को मिल जाएगा। सिस्टम की बात करें तो आपको सिस्टम अपडेटर दिया गया है। होपफुली न्यू ओटी अपडेट जब आएगा तब आपको इसका अपडेट देखने को मिल जाएगा। देखिए साइपर ओएस वर्जन 3.2 है जिसका कोड नेम एक्सोडोस है, एंड्रॉइड 12 है, 27 अप्रैल 2022 का बिल्ड है। आप देख सकते हैं काफी लेटेस्ट बिल्ड पे मैं बैकअप आपको वीडियो दे रहा हूँ। जेस्चर वगैरह काम कर रहा है, सिस्टम यूआई ट्यूनर बेसिक चीज दिया गया है, काम कर रहा है। बैक चलते हैं, सिस्टम से बाहर डिजिटल वेलबींग भी काम करता हुआ आपको मिल जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। अब मैं आपको अबाउट एक बार और एक्सप्लेन कर सकता हूँ। CipherOS version 3.2 official build है, Alone 0316 बिल्ड मेंटेनर है, Android 12.1 12L और 5 अप्रैल 2022 का सिक्योरिटी पैच, सीलिनिक्स इन्फोर्सिंग 4.9 जीलॉस फ्यूजन वाला कर्नल। इस रूम पे हमारा वीडियो यही था। प्लीज मैं वीडियो एंड कर रहा हूं, मेरा रिक्वेस्ट है मेरे वीडियो को स्टार्ट टू एंड बिना किसी स्किप फॉरवर्ड के देखें। वीडियो पे आई बटन दिया हूं उसे भी जरूर चेक करें और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं, वहां से अपनी जरूरत के चीजें आप यूज कर सकते हैं। और मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें, मेरी हेल्प करें मेरे चैनल को मोनेटाइज करने में। प्लीज लाइक करें इस वीडियो को और कमेंट करें, और अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट में पूछें और टेलीग्राम चैनल के चैट सेक्शन पे आप पूछ सकते हैं। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice day.